बिस्मिल्ला रह्मान ररहीम, अस्सलाम अलेकूं स्टुनेंट्स, मैं हूँ हसान फरीद, आपका फिजिक सीचर, सुनर साप लोग जानते हैं कि चैप नमबर एट की थिएरी कंप्लीट हो चुकी है, अब हम करें कि चैप नमबर एट की नुमेरिकल, तो यह स्टार्ट करते है फर्स नमेरिकल की स्टेटमेंट से, इससे पहले कि मैं पूरी स्टेटमेंट पढ़ हूँ, मैं यहां कुछ हैडिंस दे देता हूँ, एक गिवन डेटा की, ताकि जो भी डेटा गिवान है, मैं उसको इकठा करके एक जगा पर लिख दो, उसके बाद जो हमें मालूम करना है है, जो रिक्वारड है, फिशस्को बीफांट, वो लिख दें, और तपिर हम इसके सॉलुशन की लख है, निमेरिकल बहुत आसान है, जरह लेखते हैं जी, वट रडेटार वेवलेंस उपर टेले विजिन स्टेशन विच्ट रांसमित्स विजिन, विजिन पर इस अर विज frequency लिखने लेगे हैं लेकिन F के साथ छोटा सा V लिख देता हूं ताकर पता चले कि यह जो हमारे पास vision frequency है उसके बाद sound है उसके मैं Fs लिख देता हूं sound की frequency 505 MHz respectively तेक speed of electromagnetic wave as 3 into 10 is power 8 meter per second वो कहता है कि आप जो speed of electromagnetic waves है वैसे आपको मालूम है यह चीज़ ना भी दिए हो तो obvious है कि electromagnetic waves की speed है वो 3 into 10 is power 8 meters per second होती है अब हमारे पास वो कहता है what are the wavelengths तो यह जो frequencies दिए हो इनकी particular wavelengths find out करनी है यानि vision वाली lambda और sound की जो lambda है यह दोनों चीज़े हमें मालूम करनी है वज़रे देखें एफ गिवन है वी गिवन है और lambda पूछा हुआ है तो यहां पूतर सिंपल हमारे wave equation लगेगी जो कि कहती है वी इस इकलस टू f lambda तो अब क्योंकि मैंने दो दफा लेंडा निकालना है तो मैं यह equation दो दफा लगाऊंगा वी इस इकलस टू f lambda और वी इस इकलस टू f lambda एक में मैं विजन की बात करूँगा तो frequency बीजिन की होगी और wavelength बीजिन की होगी एक में मैं साउंड की बात करूँगा तो दोनों चीज़ें साउंड से रेट होंगे तो मैं सिंबल डिफरेंट दे रहाँ यहां क्योंकि मुझे लैम्डा वी मालूम करना है तो लैम्डा वी को मैं एक तरफ रखता हूं यह f इदर multiply हो रहा है उदर जाकर वी से डिवाइड हो जाएग जिबकि जो f v है वो है 500 मेगा हर्ट्स मेगा की जगा 10 रिजट पार 6 लिख देगा उसके बाद लैम्डा एस जो है वो 3 इंटू 10 रिजट पार 8 उपर आजेगा उसमें नीचे एफ ऐसे और वो है 505 मेगा हर्ट्स तो 505 लिखके मेगा की जगा 10 की पार 6 लोगे अब इनको डिवाइड करते हैं और देखते हैं कि क्या आंसर आता है तो हमारे पास इसकी वेवलेंथ आएगी 0.6 और वेवलेंथ क्योंकि लेंथ है तो इसका यूनिट जो है वो 0.6 यहां पर देखते हैं जी लैम्डा एस कितना आता है इसके लिए भी हमें डिवाइड करना पड़ेगा यह आजागे जी 0.59 में यह स्टुडेंट्स इसकी स्टुडेंट्मेंट्स पड़ते हैं वेगिन उससे पहले हम देखते हैं कि क्या डेटा मौझूद है नमेरिकल को सॉइट करने के लिए और क्या कुछ हमें मालूम करना तो कहते हैं कि आप पर सन आन दा सीशोर अबसर्व दाट फॉर्टी एट वेव रीच दा शोर इन वन बिन फॉर्टी एट वेव इन वन मिन आपको मालूम है समय है फ्रिक्वेटि के होती है नमबर आफ वेव इन वन सेकंड मजर इसाई उनियुनत्स में नहीं है मिन्ट की जगा सेकंड होना चाई है कुर्य हम भूष करते हैं पर सकंड मैं यह को मालू में नीचे मिनिट आप में साध सेकंड होते हैं तो इसको सीस्टी सी डिषट कर देते हैं और यहां पर व्याइव पर मिनिट की बजाए पर सैकंड आजएगा 48 को 60 से डिवाइट करते हैं पहले यह हमारे पस आजएगा 0.8 और वेवस पर सेकंड हर्ट्स होता है यह हमारे पस फ्रिक्वेंसी आगे यह हुई थी फ्रिक्वेंसी लेकिन हम लोगो ने उसको standard units में convert कर लिया if the wavelength of the wave is 10 meter wavelength is 10 meter यह भी हमारे गिवन है then find the velocity V velocity of the wave मानूं करना इन तीन चीज़ों को देख कर एगी कोई जहन में आती है वो है V is equals to F lambda जिसको हम लोग ने previous numerical में भी उसकिया तो वही formula apply करते हैं V is equals to F lambda you just have to put the values of F and lambda F की यह value value ना put कर देजेगा standard value put कर देगा 0.8 lambda is 10 तो यह हमारा पास answer बन जाएगा 8 meter a second तो बस students इतना सा numerical ता चलते हैं next board पर देखते हैं के next numerical किस तरह से करना है तो आजे students इसकी statement पढ़ते हैं in a ripple tank 500 waves passes through a certain point in 10 seconds तो यह data दिया हुआ है इसको note करते हैं और इसके साथ देखते हैं कि हमसे क्या पूछा जा रहा है required क्या और फिर हमाएंगे solution सबसे बहले हैं तो कहते हैं कि 500 waves है in 10 seconds 10 seconds में 500 waves है frequency क्या होती है एक second में कितनी waves है तो निकाले जा सकी है उसको given data में ही हम adjust कर देते हैं तो 500 waves है 10 seconds में तो एक second में कितनी होंगी तो 10 से divide कर दें तो फिर हमारे पास यह आ जाएगा 50 waves in 1 second और wave यह cycles यह vibrations in one second यह पर second is called hertz तो यह unit में आप 50 herd anything तो यह है तो यह तो यह में तो यह 1 जाएगा if the speed of the wave is speed of the wave is 3.5 meters per second this is the second thing which is given speed of the wave is 3.5 meters per second then find wavelength of the wave तो wavelength मालूम करनी है lambda find out करना students फिर वो ही data आपके पास यह बहुत असान है आप लोगो ने दुबारा से वो ही formula अप्लाई करने है V is equals to F lambda जिसे हम wave equation कहते हैं लिकिन इस दफा हमें lambda मालूम करने हैं तो हम lambda को एक तरफ रखेंगे इसको डिवाइड करके आंसर निकाल लेते हैं यह आंसर आया 0.07 और wavelength का unit होता है तो students यह तो होगे first three numericals चलते हैं first board पर देखते हैं कि बागी numericals को कैसे solve करना है तो आई एक student इस numerical की statement देखते हैं a string of guitar 1.3 meter long तो data दिया होगा हम यह data इक अठा लिख लेते हैं सबसे पहले उसने बताया है कि guitar जो है string of guitar is 1.3 meter long तो यह length भी होई है vibrates with four nodes आई इसको जरा इतना पर draw कर लेता है तो हमारे पास एक string है वो दोनों तरफ इस support से जुड़ी है चार nodes बने आपको बता है end पर तो वैसे ही nodes बनते हैं तो दो nodes तो यह हो गए तो इसके इलावा दो मजीद nodes हैं तो वो मैंने इस तरह से बना दी तो जरा देखिए जब मैं यह wave construct कर दो है तो यह हमारे पास wave बन रही है तो यह हमारे पास wave बन रही है ठीक है इसमें चार nodes हैं एक, दो, तीन और चार लेकिन loops important हैं तीन loops बने हैं चार nodes के वाज़ा से और loops को हम N से represent करते हैं तो N के बारे में मैं कहूँगा यह 3 loops है ठीक है, N is equals to 3 find the wavelength and speed लोग, यह दो चीज़े मालूम करनी हैं wavelength क्योंकि 3 loops बन रहे हैं तो मैं 3 loops वाली wavelength क्या देता हूँ lambda 3 और speed मालूम करनी है अच्छ in the string, if it vibrates at 500 Hz इसकी जो frequency वो 500 Hz है 500 Hz का मतलब क्या हूँ 500 Hz का मतलब हुआ कि इसकी जो frequency है तीन loops में vibrate करने की वो 500 Hz है अब इसके solution की तरफ आते है आपको मालूम है कि strings के अंदर हम लगने यह formula पढ़ा कि हमारे पास किसी भी situation के अंदर जो wavelength है याई जनरल मैं कहें तो nth wavelength जो है याई किसी भी situation की wavelength वो बराबर होती है 2L over N अब हम कौन से situation की बात करें जिसमें तीन loops बन रहे हैं तो n की value 3 put करेंगे तिदर lambda 3 आ जागा 2 as it is l की value तो हमें मालूम है 1.3 meters है divided by n की value 3 put करनी है जैसे कि मैंने पहले बताया आपको तो यहां से हमारे पास wavelength आ जाएगी यह lambda हमारे पास आया 0.86 meter तो यह चीज तो हमने मालूम कर लिए अब वो कहते है speed निकाले आपको मालूम है frequency है wavelength है तो speed के लिए तो wave equation यूज कर सकते हैं तो v is equals to lambda यह third harmonic की बात हो रही है तो दोनों के साथ 33 आ जागा इसको मल्टिप्लाइ करते हैं और आंसर निकाल लेगते हैं 430 meters per second दोनों चीज हम लोग ने मालूम कर लिए चलते हैं फिफ्थ numerical की तरफ हो देखते हैं कि उसकी statement क्या कहती है का यह student देखते हैं कि इसकी statement क्या कहती है attention of 400 newton attention दिए यह सचे बढ़ी चीज़ को causes a 300 gram wire mass दिया हुए 300 grams आपको मलूम है यह standard unit नहीं है इसको 1000 से दिवाइट करेंगे तभी यह kg में आएगी तो यह बनेगी 0.3 kg wire of length 1.6 meter लोगी length भी हुए है 1.6 meter to vibrate with the frequency of 40 hertz frequency with भी है 40 hertz पूछा क्या है what is wavelength of that transverse wave wavelength मालूम करें अगर मैं wave equation लगा हूँ wave equation क्या कहती है v is equals to f lambda तो यहां से मैं lambda निकाल सकता हूं लेंडा उसने पूछा ना wavelength वो निकाली जा सकती है लेकिन उसके लिए मुझे दो चीज़ चाहिए speed और frequency अच्छी बात यह frequency given है देख रहें आप लोग लेकिन पूरे data में था ही speed नहीं है इसका मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे पहले किसी तरह से speed ढूड़नी पड़ेगी और फिर उस speed को उस formula में पूट करके लेंडा यानिके वेवलेंट करने पड़ेगी तो आइए पहले हम speed मालूम करते हैं हम लोग ने पढ़ा के stationary waves हम लोग ने पढ़ा के strings के अंदर जो transverse wave होती हों उनकी speed होती है tension multiplied by length divided by mass of strength यह सारी T L और M तीनों चीज़े महज़ूद है आप लोग तो अब यह values put करते हम यह से लिए दिए होई थी ताके आप लोग speed निकाल से किए ठीक है speed आजाएगी speed आजाएगी 46.2 meters per second 46.2 meters per second अब यह speed आजाएगी speed भी आगी frequency पहले से थी अब हम lambda final को भी वी ओवर F V speed यह भी हम लोगो ने speed मालूम की थी 46.2 meters per second divide frequency से करने है और frequency है 40 hertz इनको divide करके देखते हैं क्या answer आता है यह आता है 1.15 15 meters answer आए तो wavelength है 1.15 meter चलते हैं next numerical पर और देखते हैं कि उसकी statement क्या कहते है तो आई students देखते हैं कि क्या आई गेंट डेटा है और क्या पूछ रहा हो गेरे compare करें compare जब भी कहते हैं physics में तो इसका मतलब है ratio लें the theoretical speed of sound है hydrogen में और जो speed of sound है helium में इनको compare करें compare का मतलब है आपको क्या बता है कि ratio लें तो मैं इसलिए इस तरह से gamma दिया हुआ है hydrogen की case में 1.4 फिर molar mass of helium दिया हुआ 4.0 grams per mole gamma helium दिया हुआ है 1.66 और R की value दिया है 8.334 joules per Kelvin per mole अब यह सारी जो चीज़े हैं यह हमें given है अब हम आते हैं इसकी solution की तरफ आप लोग जानते हैं कि जो speed of sound का फार्मूला हम लोग ने पढ़ा था वो था गैमा पी अब students आप लोग जानते हैं कि जो हम लोग ने speed of sound का फार्मूला पढ़ा था वो था under root अब यही फार्मूला जो है मैं hydrogen के लिए भी लिखूँगा और helium के लिखूँगा तो जब मैं इसी फार्मूला को helium के लिखूँगा तो यहां V के साथ एच यहाजएगा helium के लिए गैमा helium का डिफरेंट है तो गैमा के साथ भी ह यहाजएगा आर तो universal constant है वो तो same होगा temperature हमने एक ही रखा हुआ है यही जो मैस है वो भी helium का ही आजएगा यह helium के लिए उसी equation को लिख दिया मैंने अच्छा अब मैं इसी कोई इनको लिखता हूं तो जहां जहां हीलियम लिखा था वहां-बहां है लिख दूँगा तो गैमा के साथ है डूजन R T as it is आजएगा और नीच एके सार अब मैं क्या करता हूं इन दोनों को मैं दिवाईट करता हूं तो देखे जब मैं दोनों को डिवाईट लेस्जा से डिवाइट होगा S8 औ É हिए ही ही पर ही कहा रहाए हूं र ट handleRец hamburger Tik자 हुझ तो हमारे पास वी हीलियम ओवर वी हाइड्रोजन में यहां उपर क्या बचेगा अंडर रूट गैमा हीलियम ओवर मैस ओफीलियम डिवेटद बाइ यहां पर नीचे गैमा हाइड्रोजन ओवर मैस ओफादियम अब मैं क्या करता हूं चीज को अरेंज करते तो आको मालू मैं गैमा हीलियम तो अल्रेडी ओपर था लेकिन यह मैस ओफीलियम क्योंकि डिनॉमिनेटर के नीचे डिनॉमिनेटर में तो यह ओपर से राजाएगा मैस ओफीलियम नीचे आजाएगा और और अल्रेडी गैमा हाइड्रोजन तो नीचे था ही इसको पूट करके वैल इसको आंसर निकालते हैं गैमा हीलियम कितना है गैमा हीलियम है 1.66 और हाइड्रोजन का मैस है 2.08 गैमा हाइड्रोजन है 1.4 और मैस ओफीलियम है 4.0 और फिर सारी चीज़ का है जरा देखते हैं इसको आंसर आया 0.78 जो सिल्फ आज मैं हीलियम है मैं हीड्रोजन को अधर ले जाओ तो 0.78 ताइम्स पीड और हीलियम में हीड्रोजन के मुकाले में साउंड की स्पीड काम होगी और यह हम लोगे ने पढ़ा कि इस गैस की देंस्टी जादा हो उसमें स्पीड आफ साउंड कम होती है और यह हम लोग देख रहे हैं कि हीलियम जादा डैंस्टी तो उसमें देखें हाइड्रोजन के मुकाले में स्पीड असाउंड कम होगी 0.78 टाइम्स आ रहे हैं तो सुट्डेंट्स आब बाकी निमेरिकल हम करेंगे नेक्स टेक्श्चर में आपसे इंशाला मुलकात होगी नेक्स लेक्षिन में तब तके लिए अल्ला हाफिज